हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं tech guide. दोस्तों ये है jio phone और इसे जस्ट मैंने अभी परचेस करके लाया है, आपको अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। वैसे अगर मैं आपको ऑफर के बारे में बताऊं जो कि आपने थंबनेल में ऑलरेडी देखा है, तो 1500 की कीमत में आपको ये phone देखने को मिलता है और एक साल तक आप किसी भी नेटवर्क पे कॉल कर सकते हैं। दूसरा ऑफर कुछ ऐसा है दोस्तों जहां पर आप दो हज़ार रुपया देते हैं, phone तो आपको मिलेगा ही, दो साल तक आप अनलिमिटेड बात कर सकते हैं। तो थोड़ा सा यार कोई सौ रुपया, दो सौ रुपया, तीन सौ रुपया, चार सौ रुपया एक्स्ट्रा ले रहा है तो वो चीज़ आप समझ सकते हैं, क्योंकि यार सबको थोड़ा सा कमाना होता है, तो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। बाकी जो ऑफिशियल प्राइसिंग है वो है पंद्रह सौ रुपया। तो उसके हिसाब से दोस्तों आज मैं आपको हर एक जानकारी दूंगा और ये phone पुराने वाले jio phone से कितना अच्छा रहेगा वो भी आपको पता चल जाएगा। तो जानने के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो हमेशा की तरह लाइक करके अपना प्यार जरूर दिखाइएगा। तो ये है दोस्तों हमारा नया jio phone का बॉक्स जो कि आप देख सकते हो और इसी के अंदर आपको सारे ऑफर्स मिलते हैं। मेरा अनबॉक्सिंग नाइफ मेरे पास आ चुका है और यहाँ पर से दोस्तों जल्दी से मैं इसके सील को ओपन करता हूँ। अभी जस्ट ताज़ा ताज़ा मैं लेकर के आया हूँ, आपको सब कुछ मैं बताऊंगा कि क्या है इसके अंदर के फीचर्स, हर एक जानकारी आपको मिल जाएगा tech guide स्टाइल में। तो आप यहाँ पर से देख सकते हैं दोस्तों ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको हेलो jio देखने को मिलता है। कुछ इस तरीके के ब्रांडिंग है यहाँ पर, made in India for India है यहाँ पर, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों। बाकी यहाँ पर से सर्विसेज आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर से काफ़ी सारे अलग अलग म्यूजिक ये सब सब कुछ प्ले करने के ऑप्शंस मिलते हैं। आप यहाँ पर से jio टीवी ये सब भी देख सकते हैं दोस्तों। अगर हम इस पर्टिकुलर phone के स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से 2.4 इंचेस का आपको टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलता है। एक वीजीए कैमरा है, 1500 एमएएच की बैटरी दी गई है दोस्तों, 512 एमबी का यहाँ पर आपको रैम मिल जाता है। यहाँ पर एसडी कार्ड आप लगा सकते हैं, अप टू ट्वेल्व जीबी का सपोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव एम जैक का भी सपोर्ट आपको मिलता है और ये पावर्ड बाय काई ओ एस है दोस्तों। तो पिछले वाले jio phone में भी वैसे ही आपको मिलता था, लेकिन हाँ यहाँ पर मैंने देखा है कि आपको काफ़ी सारे इंप्रूव्ड फीचर्स देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर से दोस्तों एक और सील लगाया गया है, तो यहाँ पर से मैं इसको बाहर की तरफ निकाल देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से कुछ ऐसा आपका phone देखने को मिलता है, कुछ इस तरीके से रखा हुआ। तो ये बॉक्स की पैकिंग काफ़ी मिनिमल है जो कि आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर दोस्तों ये है हमारा phone, अभी शायद इसके अंदर बैटरी नहीं है इस वजह से ये हल्का लग रहा है। और जो नया वाला jio phone है उसकी लुक थोड़ी सी डेफिनेटली डिफरेंट है, अच्छी लग रही है। इसका कीपैड ये सब भी थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैंने इसको देख लिया था, ऑफलाइन स्टोर से मैंने इसको परचेस किया है। बाकी यहाँ पर से दोस्तों I M E I number ये सब देखने को मिल जाता है। ये है आपका jio phone का गाइड बेसिकली, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी बट हाँ आप चाहो तो इसको देख सकते हैं, पढ़ वढ़ सकते हैं। मॉडल नंबर ये सब सब कुछ मेंशन किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर हम इसे साइड रखते हैं। ये वाला थोड़ा सा मतलब मॉइस्चर ये सब ना आए उसके लिए लगाया गया है। और बाकी दोस्तों ये है बैटरी जो कि आप देख सकते हैं। बैटरी जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 1500 एमएएच के कैपेसिटी के साथ आता है, तो ये लाइफ ब्रांडिंग के साथ वाला बैटरी है दोस्तों। तो इस तरीके का बैटरी आपको मिलता है। और आजकल के phone में यार पहले तो बैटरी इंस्टॉल रहता था, लेकिन अब चलो यहाँ पर आपको कीपैड वाला फ़ोन मिल रहा है जहाँ पर आप jio का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इस तरीके का बैटरी आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर है मेन चार्जर और यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी का पोर्ट वाला केबल वाला देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर से रेटिंग भी आप देख सकते हैं और रेटिंग की बात करते हैं तो 5 वोल्ट 700 मिली एम्पियर पे ये रेटेड है। तो चलो यार इन सब चीज़ों को फिलहाल मैं साइड रखता हूँ और इस वाले बॉक्स को मैं साइड रख देता हूँ। बाकी दोस्तों यहाँ पर हमारा स्मार्टफोन है जो कि आप देख सकते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा मैं फिजिकल ओवरव्यू आपको बता देता हूँ। तो ये है डिस्प्ले, बेसिक सा डिस्प्ले है, 2.4 इंचेस के साथ आता है। ऊपर की तरफ एक लेमिनेशन भी लगाया गया है, यहाँ पर से आप बात कर सकते हैं। एक फ्रंट में सेल्फी कैमरा भी दिया गया है, jio की ब्रांडिंग की गई है और यहाँ पर से कीपैड का जो आवाज़ है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब डक्टाइल फील हो रहा है और की प्रेस भी अच्छे लेवल पे है। बाकी मैं दिखाऊंगा ऑन करके। ऊपर की तरफ दोस्तों यहाँ पर से आपको फ्लैश लाइट देखने को मिलता है, मैं ऑन करके दिखा दूंगा। बाकी इस तरफ से दोस्तों आप चाहो तो बैक पैनल को यहाँ पर से इस तरीके से थोड़ा प्रेस करोगे निकल जाएगा बाहर। यहाँ पर से आप चाहो तो जो चाबी वाला रिंग ये सब होता है वो लगा सकते हो। Three point five M jack मिलता है, माइक्रो यूएसबी का पोर्ट आपको मिल जाता है और बाकी दोस्तों यहाँ पर से ये क्लीन है तो दिखने में अच्छा लग रहा है। बाकी इन हैंड फील तो यार छोटा सा phone है, काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। जनरली हम स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, बट अगर आपको एक बेसिक सा phone खरीदना है तो डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। और पीछे की तरफ स्क्रैचेस भी आने के काफ़ी चांसेस कम रहेंगे क्योंकि ये पूरी तरीके से मैट फिनिश के साथ आता है। लाइफ की ब्रांडिंग है, पीछे के बाद जो आपको स्पीकर्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आपको कैमरा दिया गया है। तो अब यहाँ पर से दोस्तों बात निकल के आती है कि सिम कहाँ पर है। तो यार सिम इसी के अंदर रहेगा क्योंकि यार ये ऑफर वाला हम लोगों ने खरीदा है। और जब भी आप जाओगे ना ऑनलाइन स्टोर पे, मतलब जब भी आप स्टोर्स पे जाते हो jio स्टोर पे, तो वहाँ पर ना आपको देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर से आप अपना जो भी डिटेल्स है वो दोगे तो ये बॉक्स आपको पूरी तरीके से दे दिया जाएगा। और जो नंबर निकल के आता है वो भी ऑनलाइन आता है, तो दिक्कत नहीं आएगा। बाकी आप डायरेक्टली लो, खरीदो और कॉल करना स्टार्ट करो। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर सिम लगा हुआ है। इस सिम को मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि किसी और phone पे मत लगाना, क्योंकि जैसा हमको सर्विस सेंटर वालों ने बताया है कि भैया अगर आप इसको कहीं और लगाते हैं तो सारे ऑफर हो जाएंगे आपके बर्बाद, तो रिस्क लेने का कोई मतलब नहीं बनता है। यहाँ पर से आप एसडी कार्ड लगा सकते हैं। और बाकी दोस्तों ये है हमारा बैटरी। तो बैटरी यहाँ पर से इस वाले पिन पे इस तरीके से आपको लगाना होता है, कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर से आप प्रेस करोगे। बाकी ये वाला जो बैक पैनल लगता है दोस्तों यहाँ पर से आप लगा सकते हैं। तो अभी तक तो सब कुछ ठीक है, देखते हैं ऑन करने के बाद का कैसा एक्सपीरियंस रहता है। तो यहाँ पर से मैंने पावर बटन को प्रेस कर दिया है, आप देख सकते हैं वेलकम करके लिखा हुआ आ चुका है। यहाँ पर से ये बूटिंग अप दिखा रहा है जो कि आप देख सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं jio ओएस दिया गया है, पावर्ड बाय काई ओएस है, तो थोड़े से चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। और बाकी अंदर के फीचर्स ये सब सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा। वैसे अगर अभी तक आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है, लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार लाइक बटन को नीला जरूर कर देना, और याद से अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। अब इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं jio का लोगो आ चुका है, ये ऑन हो रहा है और ये काफी अच्छा लग रहा है jio का लोगो इस पर्टिकुलर phone के अंदर। बाकी दोस्तों यहाँ पर से आपको इंग्लिश सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल रहा है फिलहाल के लिए, तो यहाँ पर से हमने यहाँ पर से सेलेक्ट कर लिया है इंग्लिश यूएस को, और उसके बाद यहाँ पर से नेक्स्ट पे हमने क्लिक किया है। यहाँ पर से दोस्तों अगर आपको कीबोर्ड का जो ये कीपैड है इसका अगर आपको हिंदी इंग्लिश करना है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैं इंग्लिश पे क्लिक करके नेक्स्ट कर रहा हूँ दोस्तों।
यहाँ पर से बोल रहा है लोकेशन एक्सेस देना है आपको या नहीं देना है, तो आप अलाउ भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, तो मैं अलाउ कर देता हूँ फिलहाल के लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर से कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दिखाए जा रहे हैं जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हो। अगर आपका एज 16 एंड एबव है तो ये वाला सेलेक्ट जरूर करना, I want to help sending analytics data ये मत करना। तो ये सब चीज़ को मैं यहाँ पर से सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से सिंपली मुझे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर से उसके बाद एक्सेप्ट का एक ऑप्शन आएगा, एक्सेप्ट पे मुझे प्रेस कर देना है। यहाँ पर से दोस्तों आपको वॉइस ऑन करने का फीचर भी दिया जा रहा है jio की तरफ से, तो अगर आप चाहते हो करना कर सकते हो, अदरवाइज नहीं भी करोगे तो चलेगा। लेटर में मैंने प्रेस कर दिया है तो आप देख सकते हैं पूरी तरीके से मेरा phone ऑन हो चुका है। नेक्स्ट में मैं प्रेस करूंगा तो आप देख सकते हो गाइस कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा स्मार्टफोन ऑन हो चुका है, टाइम ये सब आप देख सकते हैं। यहाँ पर से हमारा जो नेटवर्क है वो भी आ चुका है गाइस। और एक चीज़ मैंने जैसा कि आपको बताया था कि इसके अंदर जो सिम कार्ड मिलता है उसको आप प्लीज़ अपने किसी अदर स्मार्टफोन पे मत लगाना, अदरवाइज आपका पूरा पैसा बर्बाद हो सकता है, जो भी ऑफर्स है वो हट सकते हैं, तो ये रिस्क लेने का जरूरत नहीं है। बाकी दोस्तों यहाँ पर चलो मैं आपको कुछ ऑप्शंस दिखाता हूँ। तो सबसे पहले ऊपर का जो ऑप्शन आपको देखने को मिलता है इसके अंदर दोस्तों काफ़ी सारे आपको जो छोटे छोटे नोटिफिकेशंस के जो क्विक टॉगल्स रहते हैं वो देखने को मिलते हैं। तो रिंगटोन का अलर्ट्स आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं, कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर से लॉक का ऑप्शन आपको मिल जाता है गाइस। इसके अलावा फ्लैश लाइट भी है, फ्लैश लाइट भी हम टेस्ट कर लेते हैं तो ठीक है, मतलब आप देख सकते हैं एडुकेट अमाउंट ऑफ आपको लाइट मिल जाता है, थोड़े मोड़े तो आपका हेल्प हो ही जाएगा। बाकी यहाँ पर से ब्राइटनेस आप चेंज कर सकते हैं, अभी फिलहाल 70% हो गया। इसके अलावा ये 100% में चला गया तो 40 में रखता हूँ ताकि मेरा कैमरा में आपको दिखे सब कुछ। ये है एयरप्लेन मोड, ये है दोस्तों ब्लूटूथ मोड। इसके अलावा सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आपको मिलता है। तो चलो इसे हम कट कर देते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप लेफ्ट की तरफ प्रेस करते हैं तो यहाँ पर से जो क्विक टॉगल्स आपको देखने को मिलते हैं ऐप के फॉर्म में वो सारे देखने को मिल जाते हैं, इंक्लूडिंग jio टीवी। तो यहाँ पर से आप लेफ्ट वाले बटन को प्रेस करके ये सब चीज़ को देख सकते हैं। बाकी अगर आपको किसी को कॉल करना है, अगर आपने सिम कार्ड पे नंबर सेव वेव करके रखा है phone के अंदर, तो ये वाला कॉन्टैक्ट पे अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर से सारे जो भी सिम कार्ड के अंदर आपका नंबर सेव रहेगा वो सब चीज़ यहाँ पर से आपको दिख जाता है। फिलहाल के लिए यार ब्राइटनेस थोड़ा सा मैं अगेन कम कर लेता हूँ ताकि आपको मैं और अच्छे से दिखा पाऊँ। बाकी दोस्तों इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर से अगर आप बीच वाला बटन प्रेस करते हैं तो सारे ऑप्शंस आप देख सकते हैं। कॉल लॉग का ऑप्शन दिया गया है, कॉन्टैक्ट है, jio सिनेमा है, इसके अलावा jio न्यूज़ है, jio चैट है, व्हाट्सएप प्री इंस्टॉल्ड आपको मिल जाता है, फेसबुक भी आपको प्री इंस्टॉल्ड दिया गया है। म्यूजिक के अलावा दोस्तों यहाँ पर से वीडियोस ऑप्शन मिलते हैं, गैलरी दिया गया है, कैमरा दिया गया है, सेटिंग है, साथ ही साथ दोस्तों कैलेंडर है। इसके अलावा यहाँ पर इंटरनेट दिया जाता है, क्लॉक का ऑप्शन है, फाइल मैनेजर है, एफएम रेडियो है, jio का जो माई jio का आपका ऐप होता है वो देखने को मिल जाता है, jio का वीडियो कॉल मिल जाता है दोस्तों, हेल्पलाइन है, इसके अलावा नोट्स है, इसके साथ साथ दोस्तों यूटिलिटीज़ है, कॉल रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन आपको दिया गया है, jio स्टोर्स का भी ऑप्शन आपको मिलता है जहां पर से आप इंस्टॉल कर सकते हैं कुछ कुछ एप्लीकेशन, मैसेजिंग का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर से मेमोरी क्लीनर का आपको ऑप्शन दिया गया है। तो अभी तक जितना मैंने इसका इस्तेमाल किया, मतलब कीबोर्ड कीपैड का मैंने जितना भी यूज़ किया, मुझे इसका कीपैड काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं जो इसका लाइट है वो भी काफ़ी अच्छे लेवल पर ये ग्लो कर रहा है, तो आपको दिक्कत नहीं आएगा।
और साथ ही साथ दोस्तों इस पर ब्राइटनेस भी सेट आप कर सकते हैं आसानी से। अब चलो यार यहाँ पर मैं आपको सेटिंग पे पहले ले जा करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं इसका कॉल का ऑप्शन दिखाऊंगा कि कैसा आपको आवाज़ सुनने को मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों फिलहाल के लिए अगर आप सेटिंग के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एयरप्लेन मोड आपको मिलता है। अगर आप मोबाइल का नेटवर्क ऑन करना चाहते हैं, मतलब डेटा वेटा ऑन करना चाहते हैं, तो डेटा कनेक्शन फिलहाल के लिए ऑन है, आप चाहो तो यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं गाइस। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से ब्लूटूथ ऑन ऑफ का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर से अगर आप लोकेशन ये सब ऑन करना चाहते हैं कर सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पर से फिलहाल जितना मैंने चेक किया वाईफाई का ऑप्शन नहीं मिल रहा है और हॉटस्पॉट का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। पता नहीं ये वाला शायद यूनिट ये चीज़ सपोर्ट नहीं करता होगा। तो जो भी है दोस्तों मैंने आपको इसके बारे में बता दिया। बाकी दोस्तों यहाँ पर से राइट राइट क्लिक करके आप देख सकते हैं डिवाइस के ऑप्शन में जा करके यहाँ पर से डिवाइस इन्फॉर्मेशन में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर से दोस्तों आपका phone नंबर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर से मैं थोड़ा सा पकड़ लिया हूँ ताकि मैं पूरा नंबर ना दिखाऊँ। बाकी मॉडल नंबर आप देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर वर्जन देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट की बात करते हैं तो वो भी आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो अगर आपको जानना है कि आपका phone नंबर कहाँ है तो डिवाइस सेटिंग के अंदर आपको डिवाइस का ऑप्शन मिलता है, उसके अंदर आप जाकर के ये चीज़ देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन मिलता है। बैटरी परसेंटेज भी आप देख सकते हैं, फिलहाल के लिए 27% है। तो इस तरीके से आपको ये सारे phone के अंदर सेटिंग्स देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों पहली दफ़ा अगर आप किसी को कॉल करोगे तो टेली वेरिफिकेशन होने लगेगा। तो फिलहाल के लिए मैं 1 2 3 में कॉल कर रहा हूँ, आप किसी भी नंबर पे करोगे तो डायरेक्ट टेली वेरिफिकेशन ही होगा। कॉल पे मैं प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पर स्पीकर पे डाल रहा हूँ,
Welcome to Jio televerification. Hindi में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press two. বাংলায় জানতে হলে তিন টিপুন।
तो मैं यहाँ पर से 1 प्रेस कर रहा हूँ।
आधार कार्ड के लिए एक दबाइए, वोटर आईडी के लिए दो दबाइए, पासपोर्ट के लिए तीन दबाइए।
तो मैं यहाँ पर से दोस्तों आधार कार्ड के थ्रू वेरिफिकेशन कर रहा हूँ, तो 1 प्रेस कर रहा हूँ।
कृपया अपने आधार कार्ड के अंतिम चार अंक डालें। आपका नंबर अब टेली वेरीफाइड हो गया है। आपकी जियो नंबर की सेवाएं 10 मिनट में सक्रिय हो जाएंगी।
तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं लगभग एक मिनट से भी कम टाइम पे मेरा phone टेली वेरीफाइड हो चुका है। मैं अब किसी भी नंबर पे कॉल कर सकता हूं और इसी तरीके से आपको भी टेली वेरिफिकेशन करना पड़ेगा अगर आप खुद से करना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर आप दुकान से खरीदोगे तो वो भी करके दे देंगे, दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पर से दोस्तों इस phone के बारे में अगर मैं फाइनली वर्डिक्ट दूं तो देखो यार 1500 के हिसाब से देखा जाए काफी अच्छा ऑप्शन आपको मिल रहा है, जहां पर phone तो मिल ही रहा है, साथ ही साथ आप फ्री में बात भी कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन काफी लोगों के लिए अच्छा हो जाता है क्योंकि यार आज के डेट में ना phone का जो सिम कार्ड होता है उसको जिंदा रखने के लिए पचास रुपये हमें रिचार्ज कराना होता है, तो उस हिसाब से मैं मतलब साल का अगर आप काउंट करते हो तो 600 हो जाता है। तो यहाँ पर यार आप तो अनलिमिटेड बात कर ही सकते हो, phone में मिल रहा है, तो मेरे हिसाब से ऑफर अच्छा था, तो मैंने सोचा चलो यार घर वालों के लिए ले देते हैं, तो ये वाला मैंने खरीद दिया। वैसे मेरे पास और भी jio phone के कुछ और मॉडल्स हैं, वो भी चल रहा है, तो उसको साइड रखते हैं, बट इसके हिसाब से देखा जाए ये थोड़ा अपडेटेड मुझे लगा, इसके कीपैड ये सब थोड़े ज़्यादा अच्छे हैं और ओएस थोड़ा सा और ज़्यादा इंप्रूव्ड है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर से आपको देखना यह है कि दो ऑफर मिल रहा है, जो 1500 वाला है उसमें एक साल फ्री है, phone फ्री मिल रहा है, और जो दूसरा ऑफर है 2000 है उसमें दो साल आपको फ्री मिलेगा और आप यहाँ पर phone भी ले सकते हैं। बट एक चीज मैं आपको अगेन बोलना चाहूंगा कि जो सिम कार्ड इसके अंदर मिलता है उसको आप प्लीज किसी और phone पे मत लगाना, क्योंकि शायद से आपका जो भी ऑफर है वो खत्म हो सकता है। ऐसे पांच छह केसेस आ चुके हैं, तो इसी वजह से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। और बाकी दोस्तों अगर आपको इस phone के अंदर कोई इंटरनल इश्यूज आते हैं, सॉफ्टवेयर रिलेटेड इश्यूज या कुछ भी इंटरनल इश्यूज जो कि फिजिकल डैमेज को कवर नहीं करता है, तो उस केस में आप छह महीने का वारंटी को भी क्लेम कर सकते हैं। आपको यहाँ पर से जिस भी स्टोर से आपने खरीदा है वहां जाकर के बोल सकते हैं। तो ये चीज मुझे अच्छा लगा। बाकी देखते हैं लॉन्ग रन में क्या होता है। अभी तक तो जो भी फोन्स मैंने खरीदे हैं वो ठीक ही ठाक चल रहा है, किसी में कुछ कुछ इश्यूज आए थे, बट ठीक है यार, प्राइस के हिसाब से अगर आप देखते हैं तो बहुत आप क्लेम नहीं कर सकते यार कि दस हज़ार पंद्रह हज़ार का phone आपको मिल रहा है। नॉर्मल सा phone है, उसके हिसाब से देखा जाए ठीक है, बट थोड़ा सा संभाल के रखना। बाकी दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको हर एक जानकारी दे दिया। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है कमेंट करना, मैं आपका रिप्लाई दूंगा दोस्तों। साथ ही साथ ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.